शायद इसीलिए लोग कहते हैं कि पवन सिंह बन पाना काफ़ी मुश्किल है। नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर पवन सिंह ऐसा क्या कर दिए हैं कि किशन जी आप कह रहे हो कि पवन सिंह बन पाना मुश्किल है। दोस्तों, विस्तार से बताते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो जब आप पूरा देखेंगे तो आपको तथ्य भी मिल जाएगा और आप भी इस बात से सहमत हो जाएंगे कि पवन सिंह बनना वाकई में मुश्किल है। पवन सिंह बन पाना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि पवन सिंह जैसी आवाज़ bhojpuri इंडस्ट्री में किसी के पास है क्या? तो जवाब है बिल्कुल नहीं। पवन सिंह जैसी आवाज़ किसी के पास नहीं है। पवन सिंह के गायकी का अंदाज भी सबसे जुदा है। पवन सिंह को उनकी गायकी की वजह से ही पसंद भी किया जाता है और आप तो जानते हैं कि bhojpuri में जितने भी हीरो हैं वो अक्सर गायक ही होते हैं। तो पवन सिंह भी गायक से नायक बने हैं। अभिनय की बात अगर छोड़ दें तो पवन सिंह जैसी गायकी यानी कि उनका गला, उनकी आवाज़, इसका जोड़ा नहीं है, उनकी बराबरी में इस मामले में कोई नहीं है। अब बात कर लेते हैं इन दिनों में पवन सिंह ने आखिर किया क्या है। तो भाई, तो भाई साहब, जब से पवन सिंह एक्टिव हुए हैं तब से दाएं बाएं किसी के गाने ही नहीं बज रहे हैं। यानी कि कह सकते हैं कि पवन सिंह का जलवा एक तरफा चल रहा है। भाई साहब, ये भी जान लीजिए कि पवन सिंह इन दिनों सबसे बड़े रिकॉर्ड के लिए जाने जा रहे हैं तो वो है मगही में गाना। जी हाँ, सेनुरा डाले से पहले एक गाना आया जो कि मगही में है। मगध के सारे लोग पवन सिंह को वैसे पहले से ही प्यार करते हैं, तो पवन सिंह ने कुछ नया भी कर दिया। पवन सिंह नया और भी कुछ कर चुके हैं। यूट्यूबर्स जिनको कोई बड़े कलाकार, बड़े स्टार भाव नहीं देते थे, उनको बुलाकर पवन सिंह सम्मानित करने लगे। वैसे कलाकार जो कि भीड़ में आकर के पवन सिंह की चंद लाइनें सुनने के लिए, पवन सिंह को करीब से देखने के लिए ललायत रहती है, उस भीड़ में से किसी को भी बुला करके उनकी नज़र जिस पर टिक गई उसको बुला करके अपने एल्बम में अपने साथ काम करने का मौका दे देते हैं। इनकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि पवन सिंह अपने उन सभी गीतकारों को, उन सभी म्यूजिशियन को, अपने साथ में रहने वाले पुराने जितने भी इनके लोग थे उनको स्टेज पर बुला बुला के इन दिनों लोगों से परिचय भी करवा रहे हैं, सम्मान दिलवा रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि ये मेरे फलाने गीतकार हैं, इन्होंने मेरे लिए फलां गाना लिखा था, इन्होंने मेरे लिए ये किया था, इन्होंने वो किया था। पवन सिंह में एक और ख़ास बात है कि वो अगर किसी का गाना कभी गा भी देते हैं तो वो स्टेज पर उस व्यक्ति का नाम लेके बोल देते हैं कि मैंने गाना फलाने का गाया है और ये गाना उन्हीं का है, मैंने गाया था। तो भाई साहब, उससे पवन सिंह का कुछ नहीं घटता है, यानी कि पवन सिंह और बड़े हो जाते हैं। कुछ दिनों पहले पवन सिंह पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि कौना जिला के जिलेबी हो गाना पवन सिंह ने चुरा कर गा दिया। तो भाई साहब, वो गाना पहले दीपक दिलदार गाए थे और पवन सिंह जब गाए तो पवन सिंह ने स्टेज पर कह दिया कि ये गाना पहले दीपक दिलदार ने गाया था। उन्होंने गोलू राजा का गाना गाया था, ओठवा के ललिया तो उस पर भी पवन सिंह ने कह दिया कि ये गोलू राजा का गाना था, मैंने गाया है। तो पवन सिंह लगातार बड़े होते जा रहे हैं और पवन सिंह सबको गले लगाते हैं और सबको मान सम्मान देते हैं, शायद इसीलिए पवन सिंह वाकई में बड़े हैं। इस तरह की चीज़ें दूसरे कलाकार नहीं कर रहे हैं और वो कभी अपने गीतकारों को, कभी म्यूजिशियंस को, पुराने लोगों को शायद ही कभी स्टेज पर लोगों से परिचित करवाते हैं। तो ये सब चीज़ें पवन सिंह को अलग बना रही हैं। आपको क्या कुछ लगता है कमेंट करके बता सकते हैं। अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे और बताएंगे कुछ और। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।